आज कानपूर के अंदर जिस तरीके से धरजनों पुलिस कर्मियों के उपर फायर करके उनको मौत की नीद सुला दिया गया यह जो है कहें न कहें इस पर सवाल खड़ा होता है कि आज पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर जो सरकार चल लही है यह पूरे तरीके से इसका निकम् है जिसके कारण आज आठ जवान सहीद हो गए आप लोगों को यह बताना चाहता हूं कि योगी जी जब सत्ता में आये थे तो जो है आवास मुख्यमंत्री आवास धुलवाने का काम कर रहे थे तो मैं योगी जी को यह बताना चाहूंगा कि योगी जी आवास धुलवाने स सत्ता नहीं चलती है, अगर सत्ता चलती है, तो वो मन को धुलवाने से सत्ता चलती है, यहीं आज पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर आप देख लीजिए, जिस तरीके से पूरा हत्या प्रदेश बन चुका है, आज उत्तर प्रदेश के अंदर जो पुलिस कर्मी होते हैं, ज उन पर गोलियां चलाई जा रही है, अपराधी सीधे उनको गोली मार रहे हैं, उनको मौत की निद्फुला रहे हैं, यह सरकार का निकम्मापन है, आज जिस तरीके से कानपूर के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि विकास दूबे नाम का एक अपराधी आता है जो कि हि राज्य मंत्री को घर घुष करके जो है उसकी हत्या की थी, राज्य मंत्री को गोली मारने का काम किया था, आईसे अपराधी क्यों बाहर गूंगा रहे हैं, जब योगी जी आये थे, तो उनका सबसे पहले जो है एक अभियान चला था, रोमियो इसकोएड रोमियो, यानि क कहीं भी अगर भाई बहन भी घूमते हुए मिल जाए, तो उनको पकड़ के थाने में बंद कर दिया जाता था, उसके बाद उन्होंने कहा था कि पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर अपराधियों के लिए कोई जगा नहीं आई, एक भी अपराधियों उत्तर प्रदेश में अपनी राजनायतिक प्रतिद्वन्दिता के कारण लोगों को मारा गया, लेकिन आज जिस तरीके से आठ पुलिश कर्मियों के उपर गोली मारा गया है, आठ पुलिश कर्मियों को जो है, मौत की नीद सुला दिया गया है, वह विकाश दूबे को आतंकी घोसित कर देना च चाहिए, अगर ये लोग जिद्दा पकड़े जाते हैं, तो इसमें ये किसके सनरच्छण में काम कर रहे थे, यह बहुत ही जल्द जो है, यह पोल खुलेगी, लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूं, कि ये लोग राजनीतिक सनरच्छण के करण विकास दूबे बाहर घूम रहा था, नहीं तो वह भी कास दूबे है, जो कि राज्य मंत्री की हत्या की है, और वह भी बेल पर बाहर घूम रहा है, यानि उसको जो है, लोवर कोट से जो है, आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी उसको बेल मिल गया, सौ से अधिक मुकदमे उसके उपर कायम थे, लेकिन उखुले आम उत्तर प्रदेश के अंदर घूम रहा था, और यहीं आपने देखा होगा कि पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर जिस तरीके से निर अपराध लोगों का इनकाउंटर किया गया, निर अपराध लोगों को वांचित किया गया, इनामी घोसित किया गया, और उनको गोली मारा गया, मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ आदित्ययोगी जी से, कि आखिर विकास दूबे जैसे सैकडों मुकदमों के गुनहगार बाहर किस बेश पे घूम रहे थे, इनका इनकाउंटर अब तक क्यों नहीं हुआ, यहीं पुषपेंद्र यादव नाम का एक लड़का है, आप लोगों ने सुनाओगा, कि जासी के अंदर था, और पिछले साल उसको जो है, उसके उपर कोई भी एक भी मुकदमा नहीं दर्ज था, लेकिन उसके सिर में गोली मार दी गई थी, उसके सिर में होता है, कि आखिर जो है, पुषपेंद्र यादव को गोली मार दिया गया, उसके बाद आप लोगों ने देखा होगा, कि यहीं उत्तर प्रदेश की पुलिस, ब्रिजलाल मौरिया को पीट पीट के मार देती है, प्रसाशन के कहने पे मारती है, पुलिस वाले जो है, इतने निरंकुष नहीं होते कि वो किशी की हत्या कर दे, लेकिन प्रसाशन के इशारे पर, साशन के इशारे पर जो छेत्री नेता होते हैं, वो सांसद होते हैं, विधायक होते हैं, जो भी होते हैं, उनके इशारे पर पुलिस वाले लोगों की हत्या करते हैं, लेकिन कल जिस तर ताल पूछना चाहता हूं कि योगी जी विकास दूबऑ जैसे लोग आखी कैसे बाहर घूम रहे थे हुआ कि सर बेश्त के बाहर घूम रहे थे जव उत्तर प्रदेश के अंदर यह और अभियान चलाया गया कि कि कोई भी अपराधिय उत्तर प्रदेश के अंदर नहीं रहने पाएगा और वह जिस तरीके से गोली चलाता है उसमें आठ जो है आठ पुलिस कर्मी सहीद होते हैं और जिसमें शीयों भी शीयों को पकड़के उसके शिर में गोली मारी जाती है यसु को मारा जाता है और उसके बाद जो है अन्य जवानों को भी मार दिय ने जाता है मौत की नीद सुला दिया जाता है तो आझिर कहा है योगी ज 2 क्या कर रहा योगी जी आप भ्यान दीजिए कि यह आवास धुलवाने से जो है सत्ता नहीं चलती देश नहीं चलता उसके लिए जाती ब्हेद भाव मिटाना होगा वरण देवस्था मिटानी होगी आखीर जो कि निर अपराध लोग हैं आज यह इस्तिती है कि जो निर अपराध लोग हैं उնका इनका इनकांसर कर दिया जा रहा है और यह स्तनरच्छड आप लोगों को द्वारा दिया रहा है और आज की जो मीडिया है जो मनु मीडिया है वह क्या कह रही है यही मीडिया के लोग जो कि आप लोगों ने देखा होगा कि जब तीन साल पहले की बात है मतुरा के अंदर मतुरा के अंदर आप लोगों न देखा होगा कि राम ब्रिच राम ब्रिच जो है एक अपराधी ब्यक्ति था राम ब्रिच यादव था जब उसकी अखिलेश गपरेंट में उसका इंकाउंटर किया गया तो यही मीडिया जो है क्या दिखाती थी यादवी यातंक ये लिखते थे ये लोग दिखाते थे कि यादवी यातंक था वहाँ पे रामप्रिच के द्वारा वहाँ जितने भी अपराधी थे सारे के सारे यादव थे लेकिन आज ये क्या हो गया आज उत्तर प्रदेश के अंदर जिस तरीके से पुलिस पर गोली चला अपनी राजनाइतिक महत्वा कांच्छा को लेते हुए राजनाइतिक बिरोधियों को रास्ते से हटाने के लिए उनके उपर तरह तरह के फर्जी मुकदमे लिख करके उनको गोली मारा गया है लेकिन आज विकास दूबे पर क्या कहेंगे और जो तमाम अंदभक्त हैं वो क् पताना चाहता हूं जितने भी साथी देख रहा है मैं सभी साथियों से एक बार गुजारिश करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को योगी जी तक पहुंचाने का जो सिलसिला है आज एलाहाबाद के अंदर भी होलागड में आज पांच लोगों की हत्या कर दी गई है आज शामंतियों के द्वारा पांच लोगों की हत्या अलाहाबाद ने भी कर दी गई है अमारे लेकिन आज पूरा उत्तर प्रदेश हत्या प्रदेश बन के रह गया है और योगी जी जब लाठिया चलवाते हैं तो वो पैदल चल रहे मजदूरों पे लाठिया चलती है योगी जो है शपाई है यह तो सपा का था इसलिए यह बाहर था सो मुकदमे के बाद अरे चमन चूतियों मैं यह तुम लोगों से पूछना चाहता हूं कि आज जब लगा तार 2000 लोगों की हत्या की गई है उनकी सरनेम देख करके तो क्या वो शपाई नहीं थे क्या अब टोटल अपराधी नहीं थे तो उनकी हत्या क्यों कर दी गई मैं यह पूछता हूं कि अपराधी किसी भी पार्टी का हो अगर विकास दूबे शपाई था तो इसका इंकाउंटर और पहले कर देना चाहिए था क्योंकि यह शपाई था लेकिन शपाई होने के बावजूद भी यह क मैं तो किसी पार्टी का नहीं हूं लेकिन अगर विकास दूबे शपाई था तो उसको संरचन राज जो है उत्तर प्रदेश सरकार क्यों दे रही थी सव मुकदमों के बाद वो क्यों घूम रहा था और मैं योगी जी से एक सवाल पूछना चाहता हूं कि यही योगी जी है जब लखनव के अंदर जब एनार्शी और सीय का बिरोध हो रहा था तो वहाँ जब हिंचा भड़की थी और हिंचा भड़की नहीं थी वो भड़काई गई थी तो वहाँ जो है पोस्टर लागू कर दिया गया था काइमरे को देख देख करके और उनके उपर मुकदमे ला पारी नजर से नहीं बच सकते हैं हम इनका फोटो वाइरल करेंगे और इनकी जमीन को निलाम करेंगे और निलामी की प्रतक्रिया भी जो है वो तुरू हो गई है तो अगर शिये या नार्शी में प्रदर्शन करने वाले अपराधी को आप नहीं बक्स रहे हैं जो कि पहले आपकी निगाह से कैसे बचे हाएं इसका ये शिधे-शिधे मतलब है कि आज भारती जनता पार्टी की शरकार में अपराधियों का सरनेम देख करके उनको जो है जेल के अंदर डाला जा रहा है या प्रताडित किया जा रहा है या पैरोल पे छोड़ा जा रहा है मैं ये कहन में दूसरे को भी बचा सकते हैं लेकिन उनको तो जेल में डाल दिया गया है उनको कोई राजनाइटीक सनरचर नहीं है तो बनाते है देश को जनता को गुम्राह करते है और अंद भक्त गंद भक्त गोबर भक्त जो है यह किनारे रहे और नहीं तो इनकी खायर नहीं है मैं यह कहना चाहता हो कि मतूरा के अंदर जब तांडव होता है तो मनु आतंकी हैं, लेकिन इनको नहीं जोड़ा जाएगा, आज पूरा उत्तर प्रदेश हत्या प्रदेश बन के रह गया है, पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर कहीं निसादों की हत्या हो रही है, कहीं बिंदों की हत्या हो रही है, कहीं यादाओं की हत्या हो रही है, कहीं धो कोई बचा नहीं है लेकिन हत्या करनेवाले लोग सवसोव मुकदमें जिसके ऊपर कायम है आइशे लोगों को बाहर छोड़ा गया है तो आम जनता पुलिष प्रसासन और गवाहों पर गोली क्यों नहीं मारेगा आएसे लोग क्यों छुट गए हैं अगर आएसे लोग छुटते हैं तो सवाल खड़ा होता है हमारे न्यायालाई पर सवाल खड़ा होता है माननी हाई कोड़ पर सवाल खड़ा होता है सुप्रीम कोड़ पर सवाल खड़ा होता है कि या खिर इत इसको भी बक्सा नहीं जाना चाहिए यह जो आज हमारे जवान मारे गए हैं जो हमारे जवान सहीद हुए हैं इन जवानों की शहादत में इन हत्यारों की लिस्ट में उस जज का भी नाम होना चाहिए जिस ने इसको विकास दूबे को बिल दिया था क्योंकि एक राज्यमंत् पर सवाल खड़ा होगा अगर ऐसे विकाव जज बैठे रहेंगे कि जो कि राजनायतिक दबाव में और पैसे लेक लेकर करके अगर जो है आईसे लोगों को छोड़ेंगे आईसे लोग कैसे छूट गए कि जो मंत्रियों की हत्या कर रहा है वो बाहर है अभी तक देड़ हजार फाथी जुड़ चुके हैं मैं इन सभी साथियों से एक बार गुजारिश करूँगा कि आप लोग इस वीडियो को एक बार एक बार इसको गुरूपों में शेयर कर दें आज शिपाही जो शिविल पुलिस कहे जाते हैं इनको न तो पैंसन मिल रही है और न तो इनको सहीत का दरजा मिल रहा है आज जो शिपाही होता है जो हमारा उत्तर प्रदेश पुलिस का जवान चवबिस चवबिस घंटे काम करता है इसको कोई जो है चवबिस घंटे इनक के बाद और न तो इनको कोई सहीत का दर्जा मिलता है तो मैं ये शरकार से कहना चाहूंगा मैं योगी जी से ये कहना चाहूंगा कि यादरणी ये योगी जी माननी ये योगी जी आवाश को गवमूत्र गंगा जल से धुलवाने वाले योगी जी ये जो हमारे जवान शहीद हुए हाँ ये किशानों के बेटे हाँ ये मजदूरों के बेटे हाँ जो लासें वहाँ से उठेंगी ये लास किसी सांसत के घर नहीं जाएगी किसी मंत्री के घर नहीं जाएगी, किसी बिधायक के घर नहीं जाएगी, यह लास जब वहां से चलेगी, तो यह किसी न किसी किशान के घर में जाएगी, यह मातम होगा किसी किशान के घर में मातम होगा, और जो अनात होंगे बच्चे, वो किसी किशान के बच्चे अनात और जो बिधवा होगी किसी किशान की बेटी बिधवा हो रही है तो इसका दर्द समझे इसका पीड़ा समझे मैं तो यह कहना चाहूंगा कि इन जाबाज शिपाहियों को कम से कम एक करोड रुपए मिलना चाहिए और इनको सहीत का दर्जा मिलना चाहिए अगर आप अपराध इन उत्तर प्रदेश के जो पुलिश वाले हैं इन जवानों को सहीत का दर्जा देने के लिए आप कानून बनाईए और इनको यह के करोड रुपए का जो है मुआउजा देने का कानून बनाईए निसनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं त झाले हैं तो